अगला अध्याय शिव के अवतार योगवचारियों तथा उनके शिश्यों की नामवदी शिरे कृष्ण बोले भगवन समस्य यूगा वर्तों में योगवचारियों के व्याद से भगवान प्रेंकर के जो अवतार होते हैं और उन अवतारों के जो शिश्य होते हैं उनका वर्णन कीजिए। उपमन्यों ने कहा श्वेत सुतार, मधन सुहोत्र, कंकलोगाक्षी, महमायवी, जैविशब्य, दहिवाव, रिशब, मुनी, उग्र, अत्री, सुपालक, गौतम, वेदशिरा, मुनी, गौकर्ण, गुहाव शिखंडी, जटामाली, अठाहास, दारु, लांगुली, महकाल, शूली, डंडी, मुन्डीश, सहिश्नु, सोमसर्मा, और नकुलीश्वर्ण। ये बाराह कल्प के इस सात्वे मनवंतर में युक्रम से 28 योगा अचार प्रकट हुए। इन मैंसे प्रत्ते के शांतचितवाले चार-चार शिश्च हुए, जो श्वेत से लेकर रूश्य पर्यान्त बताए गए हैं। मैं उनका क्रम्शह वर्णन करता हुँ। सुनौ श्वेत, श्वेत सिक, श्वेत औश्रव, श्वेत लोहित, दुधुंभी, शतरूप, रिचीक, केतुमान, Fallout, विशोग, विकेश, विशाप, पापनाशन, समुख, दुर्मुख, दुर्गं, दुरतिक्रम, सनतकुमार, सनक, तनन्दन, जनातन, तुधामा, विद्य तंख अंड़, वासर, मेग, मेगवा, कुवाहग, कपिल, असुरी, पंचिशिक, वाशकल, पराशर, गर्ग, भारगव, अंगिरा, बलबंधू, निरामित्र, केतुश्रंग, तपोधन, लंबोधर, लंब, लंबात्मा, लंबकेशक, सर्वग्य, संबुध्धी, साध्य, सुधामा, कश्यप, वशिस्ट, विर्जा, अत्री, उग्र गुरुश्रिर्ट, श्रवन, श्रविस्टक, कुणी, कुणवाहु, कुशरीर, कुनेत्रक, काश्यप, उष्न, चैवन, ब्रहस्पति, उतत्य, वामदेव, महाकाल, महानिल, वाच्यप श्रवा, सुबीर, वक, यतिश्वर, हिर्णनाब, कौशल्य, लोकाक्षी, कुथुमी, सुमन्तु, जैमिनी, कुबंध, कुशकंदर, प्लक्ष, दर्वायनी, केतुमान, गौतम, भल्लवी, मधुपिंग, श्वेत केतु, उषिज, ब्रहस्रब, देबल, कपी, शाली होत्र, सुवेश, यूग पुनाश्राव, सर्दशु, छगल, कुम्बकरण, कुम्ब, प्रवाहकू, उलोक, बिद्दुत, शंबूक, आश्रलायन, अक्षपाद, कनाद, उलोक, वच्स, कुशिक, गर्गमित्रक और रुम्य, ये योगा चारे रूपी महिस्वर के शिच्य हैं, इनकी तंख्या 112 है, ये सब के सब सिद्ध पशुपत हैं, इनका चरी बस्वते बिद्धित रहता है, ये संपून चास्प्रों के तत्पग्य, बेद और वेदांगों के पारंगत विद्वान, शिव अश्रम में अनुरक्त, शिव ज्यान परायन, सब प्रकार की आशक्तियों सी युक्त, एक मा और वमल, स्वस्त, क्रोध शुन और जितेंद्रिय होते हैं, रुदराक्षगी माला ही इनका आभूशन होती है, उनके मस्तक त्रिपुण से अंकित होते हैं, उनमें से कोई तो शिखा के रूप में जटा धारन करते हैं, किसी के सारे केशी जटा रूप होते हैं, कोई- में तत्पर होते हैं मैं शेव görev भख्त हूं इस अभिमान सी युख्थ होते हैं सदा शेव के ही चिंतन में लगे रहते हैं उन्होंने संसार रूपी विशव्रक्ष के अंकुर को मतध लाला है वे सदा परमधाम को जाने के लिए ही कटी बद्ध होते हैं जो योगाचारियों सहित उन शिश्यों को जान मानकर सदा शिव की आराध्ना करता है वह शिव का सायूज प्राप्त कर लेता है इन में कोई अनिथा विचार नहीं करना चाहिए